हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, अगर आपने 12वीं पास कर रखी है, आपकी उम्र जनरल कैटेगरी में 18 से 25 साल, ओबीसी में 18 से 28 साल और एससी एसटी में 18 से 30 साल है और आपको टाइपिंग का थोड़ा बहुत ज्ञान है या आप इच्छा रखते हैं कि बाद में आप टाइपिंग सीख लेंगे और आप भर्ती होना चाहते हैं Head Constable Ministerial या एएसआई स्टेनोग्राफर, तो दोस्तों CISF, जी हां दोस्तों, सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स में 642 पदों पे आपकी वैकेंसी आई हुई है, नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यहां पे आपका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, फिजिकल में क्या-क्या होगा, टाइपिंग कितनी चाहिए, कब से कब तक फॉर्म भर सकते हैं और सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, जानने के लिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों CISF और capf hcm के लिए चिराग बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है। केवल 599 रुपए में कंप्लीट बैच मिलेगा। इसमें math, reasoning, Hindi, computer, GK भी आपको करवाई जाएगी। तो आप हमारे साथ बेझिझक जुड़ सकते हैं। हमारी एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, डाउनलोड कीजिए, रजिस्टर कीजिए, लॉगिन कीजिए। जब लॉगिन करेंगे तो सामने ही पेड कोर्स में जाएंगे तो आपको हमारा बैच दिख जाएगा, आप उसको बाय now कर सकते हैं। बैच शुरू हो चुका है, ठीक है। अगर बात करें दोस्तों CISF के बारे में, तो यहां पे जो रिक्रूटमेंट निकला है, यहां पे जो टोटल पोस्ट है दोस्तों वो है 642, ठीक है। अगर यहां पे क्वालिफिकेशन की बात करूं, अभी मैं आपको डिटेल नोटिफिकेशन भी दिखाने वाला हूं, तो क्वालिफिकेशन यहां पे आपका 12वीं पास चाहिए, ठीक है। किसी भी स्ट्रीम से आपने 12वीं पास कर रखा है तो आप अप्लाई कर सकते हो। साथ ही साथ आपको टाइपिंग की नॉलेज होनी चाहिए। अब टाइपिंग में अगर आप इंग्लिश में करते हैं तो आपको चाहिए 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी में करते हैं भैया तो आपकी स्पीड होनी चाहिए 30 वर्ड पर मिनट, ठीक है। अगर मैं बात करूं एज लिमिट की, तो एज आपकी है ना 1 अगस्त 2024 को काउंट होगी और जनरल कैटेगरी में 18 से 25 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। 18 से 25 कब होनी चाहिए दोस्तों? 1 अगस्त को, ठीक है। अच्छा जी, ओबीसी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो 18 से 28 साल और एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो 18 से 30 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। अगर बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो पहले आपका पीएसटी पीईटी होगा, उसके बाद रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट और फिर डॉक्यूमेंट और मेडिकल आपका लिया जाएगा, ठीक है। और जो फाइनल मेरिट है वो रिटन एग्जाम के बेस पे बनेगी। रिटन एग्जाम में जितना आप स्कोर करोगे उतना ही ज्यादा आपको फायदा होने वाला है। तो हमारा ये जो कोर्स है ये आपका अगले 3 महीने में कंप्लीट हो जाएगा, जब तक आपके फिजिकल भी नहीं होंगे। तो आपके पास गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि सिलेबस को अच्छे से कवर करके बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस रिवीजन करके सिलेक्शन को सुनिश्चित करने की। बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि अभी तो फिजिकल ही नहीं हुआ है, फिजिकल होगा, फिर वो सोचेंगे कि एग्जाम डेट कब आएगी, फिर जाके वो कहीं तैयारी करने लगते हैं और फिर वो भीड़ का हिस्सा बन के रह जाते हैं और फिर इंतजार करते हैं अगली वैकेंसी का।
ठीक है दोस्तों, तो इससे अच्छा इंतजार करने से अच्छा भी थोड़ा थोड़ा पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तीन महीने में आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। तो आप भी तीन महीने में हमारे साथ डेली एक एक घंटे हम हर सब्जेक्ट की क्लास देंगे, तो आप रिवीजन भी हो जाएगा और तैयारी भी आपकी बढ़िया तरीके से हो जाएगी। ठीक है, अगर साथ में कोई और एग्जाम होगा तो उसकी भी तैयारी आपकी हो सकती है। ठीक है, तो बिना किसी दिक्कत के आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये दोस्तों अब की बार जो CISF की वैकेंसी है वो ओपन वैकेंसी नहीं आई, यानी खुद ने नहीं निकाली। ये वैकेंसी अब CAPF central armed police force combine ये वैकेंसी आई है। जैसे एसएससी जीडी की कंबाइन वैकेंसी आती है, वैसे ही इस बार हेड कांस्टेबल की भी कंबाइन वैकेंसी आई है। आठ जून से दोस्तों इसके फॉर्म भरे, सॉरी नौ जून से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। आठ जुलाई तक आप इन फॉर्मों को भर सकते हैं। अगर बात करें दोस्तों वैकेंसी डिटेल की, तो हम यहां पे फोकस करेंगे CISF पे। तो यहां पे आप देखिए CISF में बात करें तो एएसआई स्टेनो की जो वैकेंसियां है दोस्तों, मेल की कुल मिला के पंद्रह वैकेंसियां हैं और यहां पे छह एक सात दो नौ एक दस वैकेंसियां फीमेल की हैं। ठीक है, तो यहां पे थोड़ा सा यहां पे टोटल जो वैकेंसी एक सौ छियालीस दिखा रखी है इधर से। ठीक है भाई, तो यहां पे मेल फीमेल का दिखाया हुआ है, तो मेल में यहां पे वैकेंसी में गड़बड़ है क्या? टोटल एक सौ छियालीस वैकेंसियां हैं एएसआई स्टेनो की, टोटल एक सौ छियालीस वैकेंसियां, ठीक है। और अगर बात करें हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की, तो यहां पे हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की मेल की तैंतीस और तीन यहां पे दिखाया हुआ है, ये कैटेगरी वाइज दिखाया है, टोटल इन्होंने ऐसे नहीं किया। ठीक है दोस्तों, तो यही चीज मैं यहां पे सोच रहा था कि ये कैसे हो रहा है, तो मैं आपको थोड़ा सा क्लेरिफाई करना चाहूंगा। यहाँ पे मेल की फीमेल की दोनों की वैकेंसी है। ठीक है, ये जनरल की है, ईडब्ल्यूएस की है, OBC, SC, ST, total vacancy एक सौ छियालीस है एएसआई स्टेनोग्राफर की। ठीक है, और यहां पे फीमेल की बात करें तो आपके सामने है CISF, तो मेल की जनरल कैटेगरी में एक सौ बयासी, ईडब्ल्यूएस में चौवालीस, एक सौ बीस यहां पे ओबीसी में है, एससी में सड़सठ और तैंतीस वैकेंसियां यहां पे एसटी कैटेगरी में है। फीमेल की बात करें तो बाईस, पांच, सत्ताईस, तीन, तीस, चालीस, सैंतालीस और तीन, पचास। इसमें से पचास वैकेंसियां दोस्तों लड़कियों की हैं, फीमेल के लिए हैं। और आप जानते हैं जब CISF HCM 2019 का नोटिफिकेशन आया था, उसमें फीमेल के लिए मेरे ख्याल से सत्रह अठारह की वैकेंसी आती टोटल मेरे ख्याल से, और 2022 वाले में भी पांच सौ उनतीस वैकेंसी भी लड़कियों के लिए बहुत ही कम वैकेंसियां थी। ठीक है, दो भर्तियां आपने देख ली होंगी, CISF HCM उनतीस, सॉरी उन्नीस, चार सौ उनतीस पदों पे और एचसीएम 2022 पांच सौ उनतीस पदों पे। ठीक है, तो ये तीसरा मौका है। यहां पे जो टोटल वैकेंसियां बन रही है मेल फीमेल CISF एएसआई और एचएम मिला के, वो बन रही है छह सौ बयालीस दोस्तों। ठीक है, तो अच्छी खासी वैकेंसियां हैं, आप तैयारी कर सकते हैं।
आइए अब यहां पे जान लेते हैं कि सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। क्वालिफिकेशन मैंने आपको बता दी है, बारहवीं पास आपका होना चाहिए, टाइपिंग की नॉलेज आपको होनी चाहिए, ठीक है, और एज लिमिट भी मैंने आपको बता दिया है। चलिए अब देख लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका होगा यहाँ पे फिजिकल दोस्तों, ठीक है, फिजिकल करवाया जाएगा। और इसमें जनरली क्या होता है, CISF का जो फॉर्म आता है उसमें आपका एचसीएम में रनिंग नहीं होती, लेकिन इस बार ये सीएपीएफ के तहत आ रही है तो आपकी रनिंग भी होगी, और वो कितनी होगी आइए जरा देख लेते हैं। तो एक सेकंड, ये देखिए दोस्तों, ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो पहले फेज में आपका होगा पीएसटी और पीटी, उसके बाद सीबीटी सेकंड राउंड रहेगा, थर्ड राउंड में तीनों चीजें एक साथ हो जाएंगी, स्किल टेस्ट भी, डॉक्यूमेंट्स भी और मेडिकल एग्जामिनेशन भी, ठीक है। तो हाइट की अगर बात करें तो यहां पे मेल के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर चाहिए, सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर आपकी चेस्ट चाहिए। फीमेल की अगर बात करें तो एक सौ पचपन सेंटीमीटर की हाइट यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट्स को चाहिए, और जो लड़कियां एसटी कास्ट से बिलोंग करती है एक सौ पचास सेंटीमीटर की हाइट चाहिए। तो हाइट भी ठीक ठाक मांगी है। और यहाँ पे बात करें पीईटी की, तो मेल को यहाँ पे सोलह सौ मीटर दौड़ना होगा साढ़े छह मिनट में, और फीमेल को आठ सौ मीटर दौड़ना होगा चार पैंतालीस मिनट में, चार मिनट पैंतालीस सेकंड में आठ सौ मीटर दौड़ना है। तो फिजिकल हार्ड नहीं है, ना ही मेल का ना ही फीमेल का। पहले आप फिजिकल पास करेंगे, हाइट आपकी नॉर्मल एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर मांगी है, जब CISF खुद का फॉर्म निकालती थी तो एक सौ सत्तर सेंटीमीटर मानती थी, ठीक है। तो हाइट में भी पांच सेंटीमीटर का रिलेशन यहाँ पे हो गया, और चेस्ट भी आपकी सतहत्तर सेंटीमीटर मानी है। नॉर्मली अगर आप CISF की खुद की वैकेंसी देखोगे तो उसमें अस्सी से पिचासी सेंटीमीटर चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए, यहां पे सतहत्तर सेंटीमीटर। रनिंग यहां पे डेफिनेटली है, लेकिन साढ़े छह मिनट में है मेल के लिए, और फीमेल के लिए आठ सौ मीटर है भैया चार पैंतालीस में, बहुत ही आसान है लड़कियों के लिए तो, ठीक है, तो बढ़िया ऑप्शन है। दूसरा यहाँ पे जो सेकंड राउंड रहेगा उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है दोस्तों। और एग्जाम पैटर्न में पांच सब्जेक्ट आने वाले हैं, हिंदी या इंग्लिश में से एक करना होगा बीस क्वेश्चन, रीजनिंग बीस क्वेश्चन, मैथ बीस क्वेश्चन, कैलरिकल एप्टीट्यूड बीस क्वेश्चन, और आपका कंप्यूटर भी यहां पे आएगा बीस क्वेश्चन। कुल मिला के सौ क्वेश्चन आएंगे, सौ नंबर का पेपर होगा और आपको टाइम भी सौ मिनट का ही मिलेगा, ठीक है। और यहां पे नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, ठीक है, नो नेगेटिव मार्किंग, ठीक है दोस्तों। और इसके बाद जो बच्चे यहां पे क्वालिफाई करेंगे रिटर्न एग्जाम के बेस पे मेरिट बनेगी और फिर आपको बुलाया जाएगा टाइपिंग के लिए, ठीक है। तो इस बात का ध्यान रखिए, सबसे पहले आपका फिजिकल होगा, फिर आपका सीबीटी और फिर टाइपिंग टेस्ट आपका लिया जाएगा। तो अगर आप ड्रीम रखते हैं CISF में नौकरी करने का, और वो भी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर या एएसआई स्टेनो, तो अच्छी खासी वैकेंसियां आ गई हैं। 9 जून से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, तो सबसे पहले फॉर्म अप्लाई कर दीजिए और तैयारी में लग जाइए। ठीक है, अलग-अलग डाइवर्जन की बजाय एक ही जगह से आप तैयारी कीजिए। इस हमारे कोर्स में 10 मॉक टेस्ट मिलेगा आपको ऑनलाइन बेस पे। तो आप जैसे ही मॉक टेस्ट सबमिट करोगे आपको स्कोर और रैंक पता लग जाएगा, तो खुद का अंदाजा खुद ही लग जाएगा कि कितने पानी में हो। दूसरा यहां पे जो सिलेबस है वो आपका मैथ का, रीजनिंग का, जीके, कंप्यूटर और आपका हिंदी का एक्सपर्ट फैकल्टी के द्वारा करवाया जाएगा। सारी चीजें मैं नहीं करवाऊंगा। बहुत सारी जगह आप देखते हो कि एक ही आदमी सारी चीजें करवा रहा है भैया, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि एक ही आदमी को हर सब्जेक्ट की नॉलेज हो ऐसा पॉसिबल नहीं है, विशेषकर अगर कोई टीचर है, कोई एजुकेटर है। ठीक है, अब आपका स्टूडेंट जो है वो सभी स्टूडेंट सभी सब्जेक्ट की तैयारी करता है, लेकिन पढ़ा नहीं सकता। पढ़ाने के लिए एक दो सब्जेक्ट चलते हैं, सारे सब्जेक्ट मान लो मैं कंप्यूटर पढ़ा रहा हूं, मैं जीके पढ़ा रहा हूं, मैं हिंदी पढ़ा रहा हूं, ठीक है, तो उसमें ना कहीं ना कहीं अभाव रहता है। ठीक है जी, तो ये चीजें हैं। तो आपको यहां पे बढ़िया कंटेंट मिलेगा, बढ़िया क्वालिटी का, केवल पांच सौ निन्यानवे रुपए एक साल की वैलिडिटी के लिए। ठीक है, तो जल्दी से अपना फॉर्म अप्लाई कीजिए और तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि ultimately final selection written exam के बेस पे होगा। और आपने CISF की कट ऑफ तो देख ली होगी। ठीक है दोस्तों, तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि कितना स्कोर करना पड़ेगा सिलेक्शन लेने के लिए। तो तैयारी में लग जाइए। आइए हमारे साथ कदम से कदम मिला के चलते। एक बार फिर से चिराग बैच आपके बीच में लेके आ रहा हूं स्पेशल Head Constable Ministerial के लिए। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।